सब लोग आज की फ्राइडे नाइट SmackDown हो चुके खत्म, जो कि मेरे हिसाब से दोस्तों काफी धांसू गई है आज की SmackDown के अंदर। दोस्तों हमने एक से बढ़कर एक सेगमेंट देखा और मेन इवेंट जो कि Roman Reigns versus finn Balor था, गाइस मजा ही आ गया। शुरुआत की बात कर लेते हैं। शुरुआत आज की SmackDown की हुई थी दोस्तों हमारी ऊसोस की एंट्री के द्वारा। तो ऊसोस दोस्तों रिंग के अंदर आए और हुबहू उन्होंने वही चीजें कही जो कि मैंने अपनी प्रीव्यू वाली वीडियो में बताई थी। वही चीज बोले कि लास्ट वीक स्ट्रीट प्रॉफिट वाले फैमिली बिजनेस में घुस आए, जो कि काफी गलत था और इसका खामियाजा आज उन्हें भुगतना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों हमें दिखाई देते हैं वहां स्ट्रीट प्रॉफिट्स वाले, जो कि दोस्तों ये चीज कहते हैं कि जैसे उन्होंने एम्बेरस किया था लास्ट वीक, वैसे ही आज वो उन्हें एम्बेरस करके दिखाएंगे। जिसके बाद दोस्तों हमें इनका टैग टीम मैच देखने को मिलता है, जहां दोस्तों चैंपियनशिप दाव के ऊपर थी। मैच की बात करूं गाइस, मैच बहुत ही बढ़िया था। दोनों ही टीम्स दोस्तों हंड्रेड परसेंट दे रही थी, पता नहीं चल पा रहा था कौन जीतेगी कौन जीतेगी। मैच को दोस्तों बैक स्टेज देख रहे थे the tribal chief Roman Reigns, match काफी इंटेंस होता जा रहा था। रिजल्ट दोस्तों इस तरीके से आया, जिमी उसो दोस्तों वहां रुके ही नहीं, रेफरी के कहने पर दोस्तों मारते ही रहे वहां, और जहां दोस्तों रेफरी ने कैंटी बजा दी, मैच दोस्तों डीक्यू में खत्म हो गया। आउटसाइड दोस्तों ऊसोस पिटाई करने लगे स्ट्रीट प्रॉफिट की, जिसे देख दोस्तों रोमन काफी ज्यादा खुश नजर आए बैक स्टेज। यहां दोस्तों पासा तब उलट गया जो फोर्ड ने दोस्तों वहां लगा दी है डाइव, और फिर उसके बाद स्ट्रीट प्रॉफिट वालों ने पीट दिया ऊसोस को। रोमन रेंस काफी परेशान नजर आए और इस तरीके से सेगमेंट हुआ खत्म। रोमन रेंस ने बैक स्टेज कहा पॉल हेमन को कि मेरे भाइयों को लेकर आओ मेरे पास। इसके बाद दोस्तों में क्या थिंग देखने को मिलती है, पॉल हेमन जा रहे होते हैं, फोन उनका बज रहा होता है कि गाइस कायला ब्रैक्सटन उनके सामने आ जाती है, पॉल डर जाते हैं। जहां दोस्तों कायला पूछती है कि बहुत ही इंटरेस्टिंग थिंग्स हो रही है, क्या कहना है। पॉल हेमन को गुस्सा आ जाता है और कायला को मोमेंट को एंजॉय करने को कहते हैं। ये चीज कहते हैं कि तुझे मौका मिला है SmackDown का हिस्सा होने का, एंजॉय करना। कि गाइस हमें थीम सॉन्ग प्ले होते हुए नजर आता है बीस्ट ब्रॉक लेसनर का, जो कि दोस्तों हमारे पॉल हेमन की रिंगटोन थी। पॉल हेमन के फोन में दोस्तों ब्रॉक की रिंगटोन जैसी बजी, पॉल हेमन के हाव भाव चेंज हो गए। कायला ने कहा फोन चुको, लेकिन वहां दोस्तों पॉल ने काट दिया। इसके बाद दोस्तों फिर से जब कॉल आई, वहां दोस्तों पॉल हेमन ने पिक कर लिया और इसके बाद दोस्तों पॉल कहते हैं कि उन्हें इतनी प्राइवेसी नहीं दी गई है कि वो उनसे बात कर सके SmackDown में, जहां दोस्तों में क्या थिंग देखने को मिलती है। इसके बाद पॉल कहते हैं कि ओके मैं तेरा मैसेज डिलीवर कर दूंगा। तो मैसेज दोस्तों ब्रॉक लेसनर ने दे दिया था, लेकिन ये क्या था ये हमें आगे पता चलना था। इसके बाद दोस्तों में क्या चीज़ देखने को मिलती है कि कायला वहां मुस्कुराती है और चली जाती है कहते हुए कि वो एंजॉय कर रही है मोमेंट को। वहां दोस्तों एक पोचा लगाने वाला दिखाई देता है जो कि पॉल के पीछे खड़ा हुआ था। पॉल दोस्तों उसे डांटते हैं थोड़ा सा और वो कोई और नहीं, वो बिगी निकलते हैं। बिगी ने दोस्तों ब्रीफ केस दिखाया है और पॉल को डराया। वहां दोस्तों बिगी भी हंसते हुए नजर आए। तो पॉल हेमन की लेनी देनी फिर रखी थी। जिसके बाद दोस्तों हम लोगों ने जो अगली चीज देखी है दोस्तों वो था हमारे अपनी बैकी लिंच की एंट्री। तो बैकी लिंच दोस्तों एंट्री मार चुकी है और बैकी लिंच को दोस्तों क्या ही ओवेशन मिल रहा है। हमारी चैंपियन बैकी लिंच आती है और ये चीज़ कहती है कि मैं फाइनली जैक्सन वाइल में हूँ, जिस पर दोस्तों लोग उनके नाम की चैंट लगाते हैं। इस पर दोस्तों बैकी कहती है कि लास्ट वीक ऐसा कुछ नहीं हुआ कि उन्हें सुनने को मिलना चाहिए था you deserve it का, लेकिन मुझे वैसा ओवेशन नहीं मिला। जिसके बाद दोस्तों लोग और भी उनके नाम की चैंट लगाते हैं। बैकी लिंच आगे ये चीज़ कहती है कि देखो बियांका काफ़ी ज़्यादा चालाक है, उसने मुझे समर स्लैम में विलन के तौर पर दिखा दिया, लेकिन सच बात तो ये है कि जो बियांका है खुद को ईएसटी ऑफ स्मैकडाउन कहती है, लेकिन सब कुछ झूठ है, वो कोई भी ईएसटी वीएसटी नहीं है। रही बात समर स्लैम की, समर स्लैम में बियांका बेचारी बर्बाद होने जा रही थी, उसका मैच बर्बाद होने जा रहा था, मैंने उसे बचाया, अगर मैं ना आती तो मैच बर्बाद ही हो जाता, और इसीलिए जो सुपर पावर्स है WWE की उन्होंने मुझे वापस लाया है। ये काफ़ी हीलिश प्रोमो था। और उसके बाद दोस्तों में क्या चीज़ देखने को मिलती है कि वहां आ जाती है बियांका ब्लेयर, और बियांका ब्लेयर को भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट देखने को मिल रहा है, लोग उनके नाम की चैन लगा रहे हैं E S T, E S T। Bianca कहती है कि हाँ वो E S T of SmackDown है। रही बात उनके टाइटल रेन की, उन्हें काफ़ी ज़्यादा दुख हुआ क्योंकि उनका टाइटल रेन काफ़ी लेंथी था, उनका रेन काफ़ी लंबे दिनों का था, 132 दिन का था, और कुछ ही सेकंड्स में लगभग 26 सेकंड में मैच को हार गई, और उन्हें इस चीज़ का दुख भी है और काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन भी, लेकिन वो अपनी हार को स्वीकारती है और वो एक फाइटिंग चैंपियन रही है और फाइटिंग चैंपियन खुद को प्रूव करती है। ये लास्ट वीक जब बैकी ने मना कर दिया तो वो नंबर वन कंटेंडरशिप का मैच जीती है, और आज वो चाहती है कि मैच हो जाए स्मैकडाउन के अंदर, क्योंकि रोमन रेंस भी तो डिफेंड कर रहा है। जैसी उन्होंने चीज कही, बैकी ने कहा I don't give a damn about Roman Reigns की वो क्या कर रहा है स्मैकडाउन में, और इसके बाद दोस्तों माइक छोड़ के वहां से निकल जाती है। तो एक और हीलिश मूव हमें बैकी की तरफ से देखने को मिल गया था, और इससे साफ हो गया था गाइस आज हमें बैकी वर्सेस बियांका नहीं देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों ने देखी है वो था दोस्तों हमारे डॉल्फ जिगलर की फाइट। तो गाइस डॉल्फ जिगलर अपने फाइट से पहले मिले टोनी से और टोनी को कैप्चर करना चाहते थे। टोनी ने बताया कि वो बुक्स के साथ है, बुक्स को सपोर्ट करी है। इसके बाद दोस्तों बुक्स वर्सेस डॉल्फ जिगलर हुआ, जिसके अंदर दोस्तों हमारे बुक्स आसानी से जीत प्राप्त कर गए। तो बुक्स को दोस्तों WWE बहुत ही सॉलिड दिखा रही है, बहुत ही सॉलिड बुक कर रही है। आपका क्या कहना बताएगा, तो चलते हैं इससे अगली थिंग के ऊपर। तो इससे अगली थिंग जो आज की हम लोगों ने देखी है वो काफी इंटरेस्टिंग थी, वो था दोस्तों हमारे बैकी लिंच का बैक स्टेज मिलना एडम एंड सोनिया से। बैकी दोस्तों बैक स्टेज एडम एंड सोनिया से मिली, जहां दोस्तों दोनों ने पाइप बॉम्ब गिराया। बैकी को बताया कि बैकी हाँ आज तुम नहीं फेस कर रही हो बियांका को, लेकिन हम बताना चाहते हैं ये एक्सट्रीम रूल्स में फेस करोगी। That means दोस्तों एक्सट्रीम रूल्स में इन दोनों का मैच हो चुका है confirm for SmackDown women championship. बहुत ज्यादा मजा आएगा। बात की जाए इसके बाद क्या हुआ तो इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों ने देखी वो था दोस्तों सैथ रॉलिंस का रिंग के अंदर आना। तो सैथ रॉलिंस दोस्तों रिंग के अंदर आए हैं, जहां दोस्तों सैथ रॉलिंस मैच में आने से पहले चीज बोले थे कि अब वो चेंज हो चुके हैं। वहां दोस्तों उन्होंने फेस किया सिजारो को, जो कि उनके ओल्ड राइवल है।
मैच दोस्तों बहुत बढ़िया जा रहा था, दोनों ही सुपरस्टार हंड्रेड परसेंट दे रहे थे। और वहां दोस्तों सिजारो जो है बहुत अच्छी पकड़ बना ली है, जहां उन्होंने तगड़े वाली स्विंग लगाई है सैथ को। सैथ बेचारे वहां उल्टी करने के मूड में आ गए थे, उनका चेहरा कुछ ऐसा हो गया था। और फिर हमें क्या चीज़ देखने को मिलती है, सैथ ने दोस्तों वही चीज़ की जो कि एक्सपेक्टेड थी, उन चेयर का यूज़ किया और मैच दोस्तों डीक्यू में खत्म हो गया। वहां दोस्तों इसके बाद सैथ रॉलिंस ने बहुत ज़्यादा पिटाई की सिजारो की। सिजारो के मुंह पर दोस्तों उन्होंने सेम सबमिशन लगाया जो कि edge लगाते हैं चेयर के टोटे के सहारे। और उसके बाद दोस्तों हमें क्या चीज़ देखने को मिलती है, सैथ कॉल्ड आउट करते हैं edge को, लेकिन edge नहीं आते हैं। इसके बाद दोस्तों सैथ रॉलिंस और भी गिरते हैं, वो दोस्तों कप स्टॉम्प लगाते हैं और सिजारो और वेड दोस्तों वो वही चीज़ करना चाहते थे जो कि दोस्तों edge ने पास में की है, उनका सर फोड़ना चाहते थे चेयर के साथ चेयर सटाकर। वहां दोस्तों edge की हो गई entry which is quite shocking for us. वहां दोस्तों edge आ रखे थे, edge दोस्तों रिंग के अंदर आए, सैथ रॉलिंस को भागना पड़ गया। सैथ रॉलिंस दोस्तों वहां से दुम दबाकर भागे और edge ने जो कुछ किया वो काफ़ी रिस्पेक्टिंग था। वहां दोस्तों edge ने उठाया सिजारो को और उनके हालात जाने। इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज़ हम लोगों ने देखी है वो था दोस्तों the tribal chief Roman Reigns का सेगमेंट। तो गाइस Roman Reigns back stage अपने भाइयों से बात कर रहे हैं, वहां आ जाते हैं दोस्तों पॉल हेमन। पॉल हेमन दोस्तों ये चीज़ कहते हैं कि मेरे पास एक बैड न्यूज़ है, जहां दोस्तों रोमन रेंस कहते हैं उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता, ये न्यूज़ ब्रॉक से जुड़ी है। वहां दोस्तों रोमन कहते हैं मुझे ब्रॉक से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो भी आएगा वो भी पिल जाएगा। वहां दोस्तों पॉल कहते हैं कि ब्रॉक नेक्स्ट वीक आ रहे हैं, जिसे देख दोस्तों, जिसे सुन दोस्तों रोमन रेंस के हाव भाव चेंज हो गए। पॉल कहते हैं कि एमएसजी में वो आने जा रहा है और यही मैसेज उसने डिलीवर करने को कहा था। इसके बाद दोस्तों रोमन पूछते हैं कि तुझे कैसे पता? वहां दोस्तों पॉल ने कहा कि मुझे कॉल आई थी। रोमन ने पूछा कि आज वो आएगा? पॉल ने कहा नहीं है, वो आज नहीं आएगा। रोमन ने कहा तुझे कैसे पता? और इस तरीके से दोस्तों सेगमेंट हुआ है खत्म और पॉल पर दोस्तों शक की निगाहें आ चुकी है रोमन की। बात की जाए इसके बाद के बाद, इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज़ हम लोगों ने देखी वो था दोस्तों edge का बैक स्टेज इंटरव्यू। था दोस्तों edge ने ये चीज़ कही कि जो सैथ रॉलिंस है वो नहीं आने वाला है बाज अपनी करतूतों से, लेकिन वो उन्हें सबक सिखाने के लिए तैयार है और कोई भी चैलेंज वो उनके सामने पुट करता है तो उसे लेने के लिए भी तैयार है। तो यहाँ दोस्तों edge तैयार हो चुके हैं मेरे हिसाब से दोस्तों, बिल्डअप क्राउन ज्वेल के लिए हो रहा है ना कि एक्सट्रीम रूल्स के लिए। बात की जाए इसके बाद हुआ क्या है, तो इसके बाद जो अगली चीज़ हम लोगों ने देखी वो था दोस्तों केविन ओवेंस शो। तो केविन ओवेंस शो आज थोड़ा सा डिफरेंट हुआ। केविन ओवेंस आए, वहां दोस्तों टाई वाई लगा रखी थी। बात करते हैं अपने गेस्ट की जो कि दोस्तों कोई और नहीं हमारे हैप्पी कॉर्बिन निकलते हैं। हैप्पी कॉर्बिन आते हैं, गले लगते हैं केविन ओवेंस के और काफ़ी पॉजिटिव बातें करते हैं। वहां दोस्तों जब हमें एंगल देखने को मिला है कि गाइस हैप्पी कॉर्बिन फिर अपना गेस्ट ले आते हैं जो कि कोई और नहीं हमारे लोगन पॉल निकलते हैं। लोगन पॉल रिंग के अंदर आए, जहां ऑडियंस ने उन्हें खूब भूकी। इसके बाद दोस्तों केविन ओवेंस बेइज्जती करने लग गए हैं हमारे लोगन पॉल की भी और कॉर्बिन की भी। वहां दोस्तों लोगन पॉल को गुस्सा आ गया, लोगन पॉल ने धक्का दे दिया केविन ओवेंस को, केविन ओवेंस ने धक्का दे दिया लोगन पॉल को। इसके बाद केविन ओवेंस जो है स्टन मारना चाहते थे, लेकिन दोस्तों कॉर्बिन ने उनके सर पे माइक दे मारा और फिर लगाया तगड़े वाला चौक स्लैम। उसके बाद हंसते हंसते दोस्तों लोगन पॉल के साथ वहां से निकल गए। आज दोस्तों हैप्पी कॉर्बिन का दिन बन गया और इस तरीके से दोस्तों आज स्क्रू किया है केविन ओवेंस को। बात की जाए इसके बाद क्या हुआ है, इसके बाद दोस्तों जो अगली चीज हम लोगों ने देखी वो था दोस्तों डोमिनिक मिस्टीरियो का मैच। तो गाइस ये मैच भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये सुनना चाहिए हुआ क्या है इसमें। सेमी ज़ेन वर्सेस डोमिनिक मिस्टीरियो हो रहा था, मैच काफी बढ़िया जा रहा था। वहां दोस्तों सेमी ज़ेन बीच में भागने की कोशिश करते हैं कि गाइस रैंप पर उन्हें रे मिस्टीरियो पकड़ लेते हैं। रे मिस्टीरियो के डर से दोस्तों रिंग के अंदर तो गए, लेकिन डोमिनिक का ध्यान भटक गया और डोमिनिक को हलवा किक लग गई। सेमी ज़ेन दोस्तों मैच को जीत गए। मैच के बाद दोस्तों डोमिनिक ने ऐसा चेहरा बनाया कि वो काफी परेशान है अपने फादर की करतूतों से। तो गाइस करतूतों से तो परेशान है ही है, और मैंने आपको बता रखा है कि आगे जाकर क्या होने वाला है। अगर आप नहीं जानते तो आप मेरी वो वीडियो जाकर भी देख सकते हैं कि क्या होगा बाप बेटे के बीच में। बात की जाए इसके बाद क्या हुआ है भाई, इसके बाद जो अगली चीज हम लोगों ने देखी है वो था दोस्तों नायोमी का मिलना सोनिया से। बैक स्टेज दोस्तों नायोमी सोनिया से मिली, जहां दोस्तों मांग करती है अपने मैच की। सोनिया कहती है काफ़ी ज़्यादा बिजी है, नेक्स्ट वीक देखूंगी, ये कहते हुए उन्होंने टाल दिया फिर से नायोमी को। तो नायोमी को दोस्तों यहाँ सोनिया बार बार टाली जा रही है। बात की जाए इसके बाद हुआ क्या है, तो भाई इसके बाद जो अगली चीज़ हम लोगों ने देखी है वो था main event of the evening, Roman Reigns versus Finn Balor. तो गाइस इसके लिए मैं काफ़ी ज़्यादा हाइप्ड अप था मैच से पहले। दोस्तों जो हमारे finn balor है वो भी काफ़ी ज़्यादा हाइप्ड अप थे। वो आते हैं रैंप के ऊपर और जैसे रिंग के अंदर जाते हैं उन पर दोस्तों उसोस ने हमला बोल दिया। ये प्री प्लांट था, ये एक तरीके का छल था, कपट था, finn balor की पिटाई होगी। इसके बाद रोमन रेंस ने वही स्वैग में एंट्री ली, बेचारे finn balor आधे हो चुके थे। वहां दोस्तों रोमन रेंस ने मैच।